Hi guys, this is Dr. Rashmi again. Welcome back to my channel Amayra Homeopathic Clinic. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Irregular Periods या अनियमित मासिक धर्म के बारे में। हम देखेंगे कि क्यों हमें Irregular Periods होते हैं, इसके पीछे क्या कॉजेज हैं, साथ ही वो होम्योपैथिक मेडिसिन जिसे लेकर आप अपने इस Irregular Periods या अनियमित मासिक धर्म से छुटकारा पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव एंड यूजफुल होने वाला है और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है इसे लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि इसी तरीके के वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि एक नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होता है, ये कितने दिन में रिपीट होता है, इसका ड्यूरेशन क्या होता है, कितनी ब्लीडिंग हम नॉर्मल समझें। तो ऑन एवरेज एक 28 डेज का साइकिल होता है हर फीमेल में उनके रिप्रोडक्टिव एज में, लेकिन ये वेरी कर सकता है 23 डेज से लेकर 35 डेज तक। बात करते हैं नेक्स्ट चीज़ की, तो ये 4 टू 7 डेज का इसका ड्यूरेशन होता है। अगर इसमें भी कुछ डिफरेंस आपको देखने को मिलता है लगातार 3 पीरियड्स में, तो आप इसे Irregular Periods कंसीडर कर सकते हैं। बात करते हैं थर्ड चीज़ की, तो अगर आपको पर डे में 4 डे से भी ज़्यादा सैनिटरी पैड लेने पड़ रहे हैं तो आप इसे एक एबनॉर्मल या प्रोफ्यूज ब्लीडिंग के तौर पे ले सकते हैं। या आपकी ब्लीडिंग इतनी कम है कि बहुत ही ज़्यादा स्कैंटी है, आपको बस स्पॉटिंग दिख रही है या ब्लीडिंग बहुत ही कम है, तो इसे भी आप एक Irregular Periods कंसीडर कर सकते हैं। तो लगातार 3 मंथ्स तक अगर आपके पीरियड्स नहीं आ रहे हैं, मिस हो रहे हैं, उनके ड्यूरेशन में चेंजेस है या उनके रिपीटेशन में बहुत ज़्यादा चेंजेस है और ब्लीडिंग बहुत कम ज़्यादा हो रहा है, तो इसे आप Irregular Periods कंसीडर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब हम Irregular Periods के कॉज के बारे में बात करते हैं कि क्यों Irregular Periods होते हैं। सबसे पहले मेजर कॉज है वो है हार्मोनल इम्बैलेंस। स्पेशली आपके जो फीमेल हार्मोन्स हैं जैसे कि एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोलैक्टिन या ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एटसेट्रा, अगर आपके कम ज़्यादा हो जाते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है Irregular Periods आने की। बात करते हैं सेकंड कॉज की, तो सेकंड कॉज है पीसीओडी या PCOS. PCOD it means polycystic ovarian disorder या सिंड्रोम। इस केस में आपको आपके जो हार्मोन्स है बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो जाते हैं और आपके पीरियड्स इरेगुलर हो जाते हैं। थर्ड कॉज है थायराइड। अगर आपको थायराइड है हाइपो या हाइपर तो आपके हार्मोन्स बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो जाते हैं और आपके पीरियड्स इरेगुलर होने की बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी होती है। बात करते हैं नेक्स्ट कॉज की, तो वो है एनीमिया। जब आपके शरीर में खून की कमी हो जाती है तो आपके पीरियड्स स्किप होने लगते हैं या देर से आते हैं, और साथ ही जो आपकी डिस्चार्ज है वो काफ़ी स्कैंटी होते हैं, बहुत कम मात्रा में होते हैं। तो ये भी एक कॉज हो गया है आपके Irregular Periods का। बात करते हैं नेक्स्ट कॉज की, तो ये है ऑबेसिटी। अगर आप बहुत ही मोटी हैं, मोटी महिला हैं, तो आपके ओव्यूलेशन प्रॉपर टाइम पे नहीं होंगे और आपके पीरियड्स टाइम पे नहीं आएंगे। नेक्स्ट कॉज की बात करें तो ये लाइफस्टाइल से रिलेटेड डिसऑर्डर है कि अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, प्रॉपर स्लीप नहीं लेते, एक आठ घंटे की प्रॉपर आप नींद नहीं लेते हैं, प्रॉपर आप सोते नहीं हैं, बहुत स्ट्रेस लेते हैं, या आपकी डाइट भी प्रॉपर नहीं है, तो आपके पीरियड्स काफ़ी ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि इरेगुलर हो जाएं। तो फ्रेंड्स ये रहे Irregular Periods के कॉजेज़। तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन की। होम्योपैथिक मेडिसिन में मैं आपको तीन मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन बताऊंगी जो बहुत अच्छी होती है आपके यूट्रस के लिए, आपके हार्मोनल इम्बैलेंस को ये ट्रीट करेगी, इवन अगर आपका शुगर लेवल भी प्रॉपर नहीं है तो ये उसे भी ठीक करेगी। तो जो फर्स्ट मदर टिंचर है वो है Ashoka Q. अशोका बहुत ही अच्छा जाना माना यूटेराइन टॉनिक है या एक यूट्रस या गर्भाशय का एक टॉनिक है जो गर्भाशय की हर प्रकार की तकलीफ को दूर करता है। सेकेंड मदर टिंचर है Pulsatilla Q. Pulsatilla बहुत अच्छी मेडिसिन है। आपके अगर आपकी ब्लीडिंग बहुत ही ज़्यादा प्रोफ्यूज़ है, बहुत ही ज़्यादा आपको ब्लीडिंग होती है, बहुत ही ज़्यादा आपको सैनिटरी पैड लेने पड़ रहे हैं, या आपका पीरियड्स बहुत ही ज़्यादा स्कैंटी या कम है, तो दोनों केस में ये काम करेगी। साथ ही अगर आपके पीरियड्स बहुत जल्दी जल्दी आते हैं या बहुत लेट से आते हैं, स्किप हो जाते हैं, उस केस में भी बहुत अच्छी मेडिसिन है। थर्ड मेडिसिन की बात करें तो ये है Abroma Augusta mother tincture. Abroma बहुत अच्छी मेडिसिन है अगर आपका शुगर का लेवल प्रॉपर नहीं है, आपको डायबिटीज़ है और उसके साथ ही आपके पीरियड्स भी रेगुलर हैं, तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन है। तो फ्रेंड्स करना क्या आपको, आपको एक स्टेराइल बॉटल लेना है हंड्रेड एम एल का, किसी भी होम्योपैथिक शॉप से आप ले सकते हैं इसे, और थर्टी थर्टी एम एल की क्वांटिटी में इन तीनों मदर टिंचर को आप लीजिए, ले लीजिए। सील पैक लीजिएगा और इन तीनों को आप उस बॉटल में मिक्स कर लीजिएगा। तो टेन एम एल आपका खाली होगा, बाकी नाइन्टी एम एल मेडिसिन से होगा। तो इसे आपको ट्वेंटी ड्रॉप्स लेना है आधे कप पानी में दिन में तीन बार। इसे आप तीन महीने तक कंटिन्यू करिए, आपके पीरियड्स काफ़ी ज़्यादा रेगुलर हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको मेरी दी हुई जानकारियाँ अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी, यूज़फुल लगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें और साथ ही इस चैनल में आप नए हैं और इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching.